दोस्तों, बैंक में खाता खुलवाना हो या आपको आधार पेमेंट बैंक का काम स्टार्ट करना हो, उसके लिए दोस्तों आपके पास एक पैन कार्ड होना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप ऑनलाइन पैन कार्ड घर बैठे पांच मिनट में कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिलेंगे। दोस्तों इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के वेबसाइट पे एक इंस्टेंट पैन के नाम से एक नया टूल लॉन्च हुआ है, जिसको ओपन करके आप अपना घर बैठे पैन कार्ड बना सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड में मोबाइल लिंक है, तो आप फटाफट अपने मोबाइल या लैपटॉप स्क्रीन को ओपन करें और दोस्तों इस पे ऑनलाइन अप्लाई कर दें हमारे वीडियो को देख के, और अपना घर बैठे आप पैन कार्ड बना लें। और उसमें दोस्तों तुरंत पैन नंबर भी मिल जाता है और तुरंत पैन कार्ड डाउनलोड भी हो जाता है। दोस्तों अगर आप किसी दुकान या आप किसी पैन सेंटर से जाके अगर पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो दोस्तों अगर वो दुकान फिलहाल तो अभी इस लॉकडाउन में ओपन नहीं है, अगर कहीं आपके आसपास में अगर ओपन भी है, अगर आप अप्लाई कर देते हैं तो वो जो आपका पैन कार्ड है वो आपके लॉकडाउन खत्म होने के बाद ही आपको मिलेंगे। तो दोस्तों फटाफट अपने मोबाइल या लैपटॉप स्क्रीन को ओपन करें और अपना घर बैठे पैन कार्ड बनाना सीख लें।
वो किसी भी इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करना है। दोस्तों ये जो प्रोसेस है ये आप अपने मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर किसी भी चीज़ में आप इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको यहाँ पे सिंपल सा टाइप करना है ITR। दोस्तों ये जो लिंक है ये आ, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से भी इसको ओपन कर सकते हैं। दोस्तों इस टाइप का कुछ इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पे ये जो एडवर्टाइज है यहाँ पे इसको ये कट कर देना है। कट करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा ये एक option instant PAN through Aadhaar. दोस्तों आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। और दोस्तों ये जो पैन कार्ड का जो प्रोसेस है इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक आपका आधार कार्ड होना जरूरी है और दोस्तों उस आधार कार्ड में जो मोबाइल लिंक है वो भी आपके पास होना जरूरी है। तो दोस्तों अभी आपको यहाँ पे करना है गेट न्यू पैन पे, और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर जो है वो टाइप कर देना है। और दोस्तों ये जो कैप्चा कोड दिया हुआ है इस कैप्चा कोड को यहाँ पे आपको फिल कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे ये जो बॉक्स है इसमें आपको चेक कर देना है I confirm that पे, और चेक करने के बाद से दोस्तों आपको जनरेट आधार ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके एक रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओटीपी गया होगा, जैसा कि देखिए मेरे नंबर पे ये आ गया है, और इसमें आपको उस ओटीपी को फिल कर देना है।
और दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद से आपको ये जो बॉक्स दिया है इसमें आपको चेक कर देना है। और चेक करने के बाद से दोस्तों आपको validate Aadhaar OTP and continue पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करते ही ये जो आपका जितना डेटा है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सब कुछ ओपन हो जाएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी करना नहीं है, आपको यहाँ पे सिंपल सा ये जो बॉक्स है इसमें आपको फिर से चेक कर देना है। और चेक करने के बाद से दोस्तों आपको सबमिट पैन रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे एक नंबर मिल जाता है, आप इस नंबर को सबसे पहले आपको सेव कर लेना है। तो आइए मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। क्या करना है, आपको यहाँ पे होम पेज पे आना है। और दोस्तों आपको फिर से इस एडवर्टाइज को कट कर देना है। कट करने के बाद से फिर से इंस्टेंट पेन पे आपको क्लिक करना है। और दोस्तों देन आपको यहाँ पे क्या करना है, ये दिया है चेक स्टेटस डाउनलोड पैन, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे आधार नंबर अपना फिर से टाइप करना है। और दोस्तों आपको यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करना है। और दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको फिर से एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इसमें आपको फिल कर देना है और दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बोल रहा है PDF link will be enabled after 10 minutes. अब दोस्तों आपको 10 मिनट तक इंतजार करना है। वो 10 मिनट में आपको आपका पैन नंबर जनरेट हो जाएगा, आपका पैन कार्ड जनरेट हो जाएगा। और दोस्तों आप फिर से वही डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से और दोस्तों वहाँ पे आपको अपना सारा डिटेल्स भर के और आपको उसको डाउनलोड कर देना है। तो दोस्तों आपको 10 मिनट भी और वेट करना है। मैं अब 10 मिनट बाद फिर से आपको इसको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों 10 मिनट अभी कंप्लीट हो गए हैं और अभी मैं फिर से इंस्टेंट पैन थ्रू आधार पे क्लिक करता हूँ। और दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद से आपको फिर से डाउनलोड पैन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर टाइप करना है। और दोस्तों आपको ये कैप्चा कोड जो मिला है इसको आप यहाँ आपको यहाँ पे भर देना है।
दोस्तों ये फिर से ओटीपी गया है, ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देना है और दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों अभी देख सकते हैं आप यहाँ पे डाउनलोड पैन, अभी आपका ये जो पैन कार्ड है वो जनरेट हो गया है और आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। डाउनलोड पे क्लिक करते ही दोस्तों ये देखिए आपका पैन कार्ड जो है ये डाउनलोड हो गया है। दोस्तों अभी इसको मैं ओपन करने से पहले मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ। ये जो पीडीएफ फाइल है ये जो है पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है, तो इसमें आपको पासवर्ड फिल करना पड़ता है। तो दोस्तों आपको मैं बताता हूँ कि ये आप यहाँ देख सकते हैं, अभी मैंने यहाँ पे इसको ये दे रहा है कि PDF file is password protected, to open the same please use your date of birth password the format. दोस्तों आपको अपना जो जन्मतिथि है आपको उतना पूरा जो है उसको टाइप कर देंगे तो ये जो पीडीएफ फाइल है ये ओपन हो जाएगा। ये मैं ये आपको ओपन करके दिखाता हूँ। दोस्तों ये देख सकते हैं आप कि ये पैन कार्ड जो है इसको यहाँ पे ओके कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं ये जो पैन कार्ड है यहाँ पैन कार्ड जो है जनरेट हो गया है और यहाँ पे पैन नंबर और यहाँ सब कुछ आ गया है। दोस्तों मैं इसमें एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, ये जो पैन कार्ड है इसमें जो सिग्नेचर, फिजिकली सिग्नेचर जो है ये नहीं होता है, इसमें डिजिटल सिग्नेचर होता है जो आधार बेस्ड ओटीपी बेस्ड होता है वो ऑलरेडी इसमें लग चुका है। जो हमने सेकेंड टाइम ओटीपी डाला था वो सिग्नेचर के लिए था, वो डिजिटल सिग्नेचर क्रिएट होता है और वो इसमें अटैच हो जाता है, वो जो कि इनबिल्ड होता है वो दिखाई नहीं देता है, वो आपके पैन से लिंक है। तो दोस्तों अभी नए सिस्टम में ऐसा ही सिग्नेचर चल रहा है, डिजिटल सिग्नेचर, अभी फिजिकल सिग्नेचर की कहीं ज़रूरत नहीं पड़ रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपके सामने पैन कार्ड जो है बिना किसी पैसे खर्च किए बिल्कुल फ्री में डाउनलोड हो गया है, बन गया है। तो दोस्तों आप भी अपना घर बैठे अपना पैन कार्ड ऐसे बना सकते हैं, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों एक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही में बेल आइकन को भी दबा दें क्योंकि आने वाले सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।